इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें live history India.
जैसलमेर भारत के थार रेगिस्तान में स्थित एक ऐतिहासिक शहर है। इस शहर और उसके भव्य क़िले को देखने लाखों पर्यटक आज यहाँ आते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि मध्य युगीन भारत में ये भारत के सबसे महत्वपूर्ण रियासत में से एक हुआ करता था। समय के साथ जैसलमेर का इतिहास बदलता रहा। आइए जानते हैं जैसलमेर रियासत की कहानी।
जैसलमेर का इतिहास देखें तो हमें ये पता चलता है कि कैसे आ, समय के साथ एक स्थान का स्ट्रेटेजिक लोकेशन बदलता जाता है। अगर आप आज देखें तो जैसलमेर का बहुत ही इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आज वो पाकिस्तान के फ्रंटियर पर है और थोड़ा आगे जाकर ही पाकिस्तान बॉर्डर आता है। तो इसीलिए you know यहाँ पे आर्मी इंस्टॉलेशंस हैं, यहाँ पर फौज है और you know काफ़ी सर्वेलेंस होता है। पर अगर आप एक हज़ार साल पीछे जाएँ तो इस स्थान का वैसे ही इम्पोर्टेंट महत्व था, पर एक दूसरे कारण की वजह से। राजस्थान के इतिहास की हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं कछवाहा राजाओं की या फिर you know Chittor के सिसोदिया राजवंश की। बट द फैक्ट इज़ कि नौवीं और दसवीं शताब्दी में you know भाटियों का पूरा एक बड़ा राज्य था जो पूरे थार डेजर्ट को कंट्रोल करता था। अगर आप देखें तो उत्तर में जो भटिंडा का किला है या हनुमानगढ़ का जो किला है जो एक समय में भाटनेर कहा जाता था, या फिर you know Pakistan के साइड में जो डेरावर का किला है, ये सारा भाटियों का वहां पे कंट्रोल था। और ये रीजन क्यों महत्वपूर्ण था? ये तो उस समय तो पूरा रेगिस्तान था। तो अगर आप देखें तो उस समय जो सारा व्यापार, जो ट्रेड और कॉमर्स होता था, वो सारा कैरावान्स और जो ऊंट और उनसे होता था। और जो सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान से जो ट्रेड और कॉमर्स जो गुजरात के बंदरगाहों पर दक्षिण में जो सारे कैरावान्स आते थे, वो सब इसी रूट से आते थे। और एक इंटरेस्टिंग बात है कि जो अफगानिस्तान और पंजाब से जो गुजरात जाने के लिए दो मुख्य रास्ते थे। एक था जिसे हम कहेंगे लंबा रास्ता, जो भटिंडा और दिल्ली और you know उस साइड से you know एक एक ऐसा लॉन्ग टर्न लेकर दक्षिण में जाता था। और एक दूसरा रास्ता था जो जिसे हम शॉर्टकट बोल सकते हैं, पर एक बहुत डेंजरस था बिकॉज ये थार रेगिस्तान के बिल्कुल बीचों बीच से गुजरता था। और ये था you know और जैसलमेर जो है वो इस शॉर्टकट जिसे हम हम बोल सकते हैं उस पर होता था और उसकी वजह से काफ़ी जो व्यापारी और कैरवान्स यहाँ से गुजरते थे। उस समय यहाँ की जो मेन राजधानी थी वो एक छोटा सा गांव था करके लुदुरवा, जो आज बिल्कुल छोटा सा गांव है, वहाँ पर एक जैन मंदिर है और वहाँ पे राज हुआ करता था। अनफॉर्चुनेटली जो आक्रमणकारी है वो you know because ये एक बहुत ही अमीर और समृद्ध राज्य था तो काफ़ी यहाँ पे अटैक्स हुए थे। तो अभी फॉर एग्जांपल जो महमूद ऑफ गजनी है, उनका जो बहुत फेमस हमला हुआ था सोमनाथ पर, तो वो इसी जैसलमेर के रूट से ही, वो शॉर्टकट से ही गुजरात गए थे वहाँ पर हमला करने के लिए। फिर बाद में मोहम्मद घोरी आए, उन्होंने भी इसी शॉर्टकट से भारत पर अटैक किया। तो क्या हुआ, अराउंड 1156 में यहाँ के जो रावल जैसल थे, जो भाटी एक प्रिंस थे, उन्होंने कहा कि अभी हमें लोदुरवा में हमारा राज नहीं करना है, हम एक सुरक्षित जगह पर अपना राज्य बसाएंगे। तो उन्होंने अराउंड 15 किलोमीटर दूर एक किला था त्रिकुटा हिल करके, वहाँ पर ये किला बनाया और अपने नाम से उसे जैसलमेर कहा जाने लगा। उस समय पर से 12वीं शताब्दी से लेकर you know I mean पूरे जो मध्यकालीन भारत में जैसलमेर एक काफ़ी समृद्ध राज था, because you know it was kind उसे हम बोल सकते हैं जैसे कि टोल बूथ होता है कि जितने भी जो व्यापारी आते थे उन्हें जैसलमेर के राजाओं को टैक्स देना पड़ता था और उससे उसका काफ़ी उन्हें रेवेन्यू मिला। अगर आप आज भी जैसलमेर शहर में जाएं तो आपको खूबसूरत हवेलियां दिखेंगी। अभी ये हवेलियां यहाँ पर क्यों हैं? क्योंकि यहाँ पर जो व्यापारी थे, जो बैंकर्स थे, उन उनकी ये हवेलियां हैं। तो ये हमें you know ये हवेलियां हमें बताती हैं कि उस समय you know जैसलमेर कितना समृद्ध रहा होगा। अनफॉर्चुनेटली you know because उसका स्ट्रेटेजिक लोकेशन था तो आप यहाँ पर आक्रमण चलते रहे। सबसे फेमस जो आक्रमण हुआ वो सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का हुआ। I mean, हमें पता है कि जो चित्तौड़ और जो पद्मिनी की कहानी है वो तो बहुत फेमस है कि जैसे उन्होंने हमला किया था, पर उस समय सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने जैसलमेर पर भी हमला किया था और you know यहाँ पे बहुत बड़ी लड़ाई हुई थी। और यहाँ पर जैसे चित्तौड़ में हुआ था, यहाँ पे एक बड़ा जौहर हुआ था। तो एक ये एक you know लोग ज़्यादा नहीं जानते हैं इस कहानी के बारे में। इसके बाद चौदहवीं शताब्दी में सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने एक बहुत बड़ा यहाँ पर हमला किया था और फिर से यहाँ पर एक जौहर हुआ था। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमले होते रहे, बट किसी तरह से भा, भाटी राजा अपना राज चलाते रहे और एक you know एक इम्पॉर्टेंट किंगडम बना रहा। बाद में मुगलों का शासन आने के बाद बादशाह अकबर ने राजस्थान के एक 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 करके सारे राज्यों पर अपना कब्जा जमाना शुरू किया। और ऑब्वियसली because जैसलमेर डेजर्ट के बीच में था तो वो पूरा इतना बड़ा हमला नहीं कर सके। और जैसलमेर के राजाओं ने भी कहा कि you know हम ज़्यादा झगड़ा नहीं करेंगे, हम इनको ट्रिब्यूट देंगे, उनको पैसा देंगे और मुगलों को खुश रखेंगे। तो you know it was a जैसे हम कहते हैं ट्रिब्यूटरी स्टेट जो मुगल साम्राज्य का था और उनमें ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं हुए। मुगलों के काल में भी जो you know caravans है, जो एक जो मुल्तान से जो गुजरता था ट्रेड रूट, तो you know यहाँ से वो गुजरते थे और यहाँ पे आई मीन राज्य चलता रहा और जैसे you know hundreds of years तक ये राज्य चल रहा था वैसे चलता रहा। 18वीं शताब्दी में जब मुगल साम्राज्य का पतन शुरू हुआ तब you know जो जैसलमेर के राजा हैं तो वो अपना राज्य चला रहे थे, उनके कॉन्फ्लिक्ट्स होते थे, जैसे कि बीकानेर के साथ लड़ाई हो गई, जोधपुर के साथ लड़ाई हुई। और 1818 में जैसलमेर राज्य है उसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ एक ट्रीटी साइन की और उसके बाद जो जैसलमेर का जो बॉर्डर है वो डिफाइन हो गया और कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं होते थे एंड एक एज ऑफ पीस शुरू हुआ। अनफॉर्चुनेटली ये जो एज ऑफ पीस है उसके साथ एक दूसरा बदलाव शुरू हुआ, वो था मॉडर्नाइजेशन। तो अभी जो व्यापार होता था वो अफगानिस्तान और पंजाब के लैंड रूट से नहीं होता था, अभी बम्बई और कलकत्ता और यहाँ पर जहाज़ आते थे। तो जो पूरा जो ट्रेड जो जो एक समय जैसलमेर का जो रेवेन्यू का जो मुख्य सोर्स था वो बंद हो गया और अनफॉर्चुनेटली जैसलमेर एक बैकवर्ड स्टेट बन गया और इनफैक्ट you know Rajasthan के सबसे बैकवर्ड स्टेट्स में था वो, क्योंकि ना उनके पास फर्टाइल ज़मीन थी, ना नदियाँ थी, ना इंडस्ट्री थी। जैसे कि you know unfortunately Bikaner बहुत फॉर्चुनेट था कि उनका रेगिस्तान था, पर वो कनाल बना के और ट्रेड और कॉमर्स के साथ वो रेवेन्यू इंक्रीज कर सके, पर जैसलमेर के साथ ऐसा नहीं हुआ। जैसलमेर के साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी जुड़ी है, वो है kuldahara. और यहाँ के जो गांव है अराउंड 84 विलेजेस, बिल्कुल बंजर गांव है। और एक बहुत ही फेमस कहानी है कि जैसे यहाँ पर पालीवाल ब्राह्मणों की सेटलमेंट हुआ करती थी और वो एक रात में सब छोड़ के, बीकानेर छोड़ के सब चले गए क्योंकि यहाँ पे श्राप है, यहाँ पे भूत है, ऐसी बहुत कहानियाँ हैं। पर अगर हम kuldahara का डीप, थोड़ा सा और डीप जाकर रिसर्च करें तो हमें समझ में आएगा कि ये जैसलमेर रियासत में उस समय क्या हो रहा था। अभी लोग कहते हैं कि सालम सिंह मेहता जो यहाँ के दीवान या प्राइम मिनिस्टर थे वो बहुत अत्याचार करते थे और उनको एक लड़की को किडनैप करना था, इसलिए वो सब कम्युनिटी छोड़ के चली गई। पर ये सच नहीं है। अभी पिछले 20 सालों में काफ़ी साइंटिफिक रिसर्च हुआ है और कुछ रिसर्चर्स का मानना है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से, कि पानी पूरा ख़त्म हो गया था उस एरिया का, उसकी वजह से you know ये विलेजेस अबैंडन हुए। दूसरा थ्योरी है कि यहाँ पर भूकंप के, आई मीन you know जब उन्होंने रिसर्च किया तो कुछ घरों में जो डैमेज दिखा वो भूकंप की वजह से दिखा।
तीसरा कारण वो कहते हैं कि इकोनॉमिक हो सकता है, क्योंकि अभी तो ट्रेड और कॉमर्स पूरा ख़त्म हो गया था, यहाँ पे रोज़गार नहीं था, यहाँ पे कमाने का कोई ज़रिया नहीं था, तो ये कारण हो सकते हैं। पर जैसे कि यू नो हम इंटरनेट को यू नो भूत की कहानियाँ ज़्यादा पसंद है और वो ज़्यादा फेमस है, पर kuldahara से हमें पता चलता है कि वो किस तरह से अनफॉर्चुनेटली जैसलमेर का विकास नहीं हो सका और वो एक काफ़ी बैकवाटर बन गया। 1947 में जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ, तब जो राजस्थान की सारी रियासतें हैं उनको ऑप्शन दिया गया कि आपको इंडिया ज्वाइन करना है या पाकिस्तान। एक इंटरेस्टिंग कहानी है कि उस समय आई मीन इसके रिकॉर्ड्स है कि जो जोधपुर के महाराजा है हनुमंत सिंह, उनके साथ जैसलमेर के जो युवराज है वो भी जिन्ना से मिलने गए थे और उन्होंने कहा था कि अगर जैसलमेर पाकिस्तान को ज्वाइन करता है तो you know हमें क्या मिलेगा, और वो निगोसिएशंस चल रहे थे और सडनली जैसलमेर के युवराज ने जिन्ना से पूछा कि अगर हिंदू और मुसलमानों में झगड़ा होता है तो हम हम क्या करेंगे, और तब you know उनको रियलाइज़ हुआ कि नहीं, you know हमें पाकिस्तान के साथ नेगोशिएट नहीं करना चाहिए, और बाद में जाके जोधपुर और जैसलमेर भारत के साथ जुड़ गए। उसके साथ ही एक नया बॉर्डर खिंच गया जैसलमेर के साथ, एक बहुत ही रिमोट एरिया था। इंटरेस्टिंगली 1970s में एक बहुत ही पॉपुलर बंगाली फिल्म आई थी sonar qila, जो सत्यजीत रे की किताब पर आधारित थी, और उसके साथ you know जो भारत भर में, स्पेशली बंगाल में और बाकी के भारत में जैसलमेर के प्रति और उस किले के प्रति इतना आकर्षण हुआ और इतने टूरिस्ट आने लगे कि अभी जैसलमेर एक बहुत ही पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन गया है। अनफॉर्चुनेटली जो जैसलमेर का किला है वो एक लिविंग फोर्ट है, यहाँ पर लोगों के घर है अंदर, एक इनक्रेडिबल, एक, एक ऑलमोस्ट हज़ार साल पुराना किला जिसमें लोगों के घर हैं, पर सुएज है, ड्रेनेज है, इश्यूज हैं, तो अभी एक एंडेंजर्ड एक फोर्ट उसे माना गया है। काफ़ी कोशिशें हुई हैं कि उसको प्रोटेक्ट कर सके, उसको प्रिजर्व कर सके, और उसकी कोशिशें जारी हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जैसलमेर का अगर हम इतिहास देखें तो एक जगह का महत्व you know हज़ार साल पहले एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक लोकेशन होना, बाद में बिल्कुल ही बैक वाटर होना, और अब फिर से पिछले सत्तर अस्सी सालों में बहुत एक अगेन एक बॉर्डर सिटी और एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंट लोकेशन होना। तो ये है जैसलमेर का इतिहास और ये है जैसलमेर की कहानी।